प्यो प्योेखगें जक्रीं अजय जक्रावरावदा matter बेटा-मस जऩी जी पापजी मुझे लगता है मेरा अंतिम सुमें आ गया है ऐसा नहा कहो पापजी वस बेटा अब मेरा बुलाओा आने वहला है नहीं पापजी मैं जाता हूँ मरने से पहले कुछ अच्छा काम कर जाँ नहीं नहीं पापा जी कुछ दान पुन कर दू नहीं नहीं पापा जी तुने जय हनुमान मंदि देखा है नहीं नहीं पापा जी क्या आप नहीं देखा है पापा जी आप चाहता हूँ आदा किलो सोने का बंदर वहां भेंट कर दूँ नई नई पपाजी आप पपाजी वो सोने का बंदर भेंट करने की क्या दरूरत है उसकी जगा कोई दूसरे बंदर ले लेंगे जो दो-तीन सो रुपे में आ जाएगा ठीक है पापाजी क्या आजा जय हनुमान मंदर जय और पता लगा के बंदर कैसे लगाएंगे, जय लगाईगे ठीक है मन अभी जाता है बहुलो पजंग जय को जय को फांक क्या सलमान घान की अब अब स्रानुमान नहीं हनुमान बोल लिया हूँ पवन कुट्टर हनुमान फिर को जाये देखे जागरित हनुमान मंदित के ट्रस्टियों कम करमचारियों देखने में एक बात आ रहे है कि आज को लोग चढ़ावा ही नहीं चढ़ा रहे हैं क्यों अरे छुट्या चल रहे हैं ना प्रभू? अरे भोले ना इस भगवान की छुट्या तुझे चल लए ना लेकिन भग्लों के छुट्यों पे चले जाते है ना घूमने के लिए यही तो अगले महीने से चढ़ावा बढ़ने की उमीद है कैसे? जय हनुमान! अगले महने से बच्चों के एक्जाम शुरू हो रहे तो लोग बाग एक्जाम से पहले और बाद में चढ़ावा चढ़ाने के लिए आते हैं? अरे लंगूर! हम सभा रुपई के चढ़ावे की बात नहीं करने हैं! हम मोटे चढ़ावे की बात करा हैं, आप तो हेड पंडित हैं, आप कुछ कर्टे को नहीं तो क्या करें, खुद चढ़ जावे की जड़ावे की जड़ावे की जड़ावे? ना, ना, खुद मत चढ़नाने, तो सवा रुपए में भी नहीं कोगे क्या? नहीं, इनका कहने का मतलब है कि प्रभू ऐसी स्कीम निकालिये कि भक्त लोग खिचे चले आएं बस एक अफवा उड़ादो, के हेड पंडित पांडे जी को बजंग बली सपने में डर्शन दिये और उन्होंने कहा है कि जो भी प्राणी बुद्धवार को हमें चढ़ावा चढ़ाएगा उसकी मनुकामना अवस्यपूरी होगी बुद्वार? लेकिन हनमान जी का दिन तो मंगलवार का होता है हनमान अरे बुद्वार बोलेगे तो खोड़ा डिफरेंट लगेगा ना यही तो मंगल अर्शनी को तो लोग आते ही है बुद्ध को भी आएगे और चढ़ावा चढ़ाएगे मैडम जय हनुमान भाई साँ जय हनुमान मैडम यह भेंट के बारे में किस से भेंट करूँ भेंट चढ़ानी है या भेंट करनी है भेंट चढ़ाने के बारे में भेंट करनी है कि कैसे किस तरह से हो सकता है कैसे है जी नहीं वस्तू है वस्तू कौन चढ़ा रहा है मेरे पापा जी जिन्दा है या मर चुक है अभी तो जिन्दा है पर क्यों पूछ रहे हैं ने जो है उनकी बेट अलग होती है और जो चड़ चुक है उनकी बेट अलग होती है स्मृति चिन्ड के रूप में ने अभी तो जिन्दा है तो ठीक है भाटियाजी से मिलो, हमारे अकाउंटेंट है, वो बताएंगे कहा क्या करना है, भाटियाजी कहा मिलेंगे, जय हनुमान भाई साहब, मेरा नाम मुसद्दिलाल तोमर है, कह ये, जी मेरे एक पापा है, अच्छा एक ही है, हाँ एक ही पाप, और कितने होंगे, बोल तो उनको गन्य का जूस पिलाओ ना, अरे मैं हर तरह का जूस पिलागे देख चुका हूँ, अब क्या है कि उनका अपना ही जूस निकल गया है, अच्छा, कैसा है, उनका अपना जूस निकल गया है, अच्छा, कैसा है, उनका अपना जूस निकल गया है, अच्छा, मैं ऐस कितने तोले का? तोले का नहीं, आजी किलो का. अजया, अजया. उसके लिए मुझे क्या करना होगा? अजय उसके लिए आप क्या करेंगे? जो करेंगे हम करेंगे भई. आप तो बज़ भेट का फार्म भर दीजिया. फार्म कहां मिलेगा? फूजा जी के पास. अरे, पहले कहना था, कि आधा किलो सोने का बंदर भेट कर रहे हो? उससे क्या होता है? हम आप का कम पहले कर देते. ऐसा क्यों? हनुमान जी के मंदिर में बंदरों का कम पहले किया जाता है. आपको मैं बंदर दिखाई देता हूँ. नहाँ, अब बंदर भेट कर रहे है, नहाँ? अच्छेस, तो मुझे क्या करना होगा? आप क्या करेंगे, जो करना है हम करेंगे. तो करेंगे na? पेले आप जरह यह करिए नहाँ. नहाँ, यह सब करना मुझे नहीं आता? मुझे भी नहीं आता है. क्या? जैसे भी आता है कर लो ना यह फॉर्म भरना है ला यह में भर दे देंगा ना मैं भरूंगी जो पूछूंगी बोलते जाओ नाम मुसद्दिलाल तोमर उम्र चवालेस साल पता च्यालेस पटा अरफ तालेस मीरपूर चड़ावा किसके नम चड़ाना है जी मुसद्दिलाल त विस्तर पर लेटर रहेंगे? ओ, गुड़, अब इतिहास बताईए उनका. किसका? पापाजी का. क्यों? चढ़ावा चढ़ाने वाले के पापुन्य का सवाल होता है. उसी सब से नियत तई की जाती है, ना? अच्छ, अच्छ. पापाजी कैसे हैं? जी, बिल्कुल पापा जैसे हैं. उनकी जैब में पैसे हैं? जी, बहुत हैं. हाँ, कभी चोरी चकरी की थी? ये क्या सवाल हुआ? पाप उन्य का सवाल है, ना? कभी चोरी चकरी की थी? जी, दो बार. कभी किसी से उधारी ली थी? कई बार. कभी किसी को मारा था کہ ने कभी किसी ने मारा था ये कए लोगों ने जैसे हनुवान जी के हुई थी? कैसे होई थी उनके? क्या है जब हनुवान जी लंका से लौट रहे थे तो उनका पसीना मचली के मुझ में गिरा और एक बेटा पैदा हो गया हाँ लेकिन तुम्हारे पिता जी का पसीना कहा टपका? मेरे पिता जी का पसीना नहीं, मेरे तो पिता जी टपक गए थे मेनी मा के पास कभी किसी को दान दिया था? कभी नहीं कभी किसी से दान लिया था? कई लोगों से याई तो, फिर तो पापा पापी है क्यों? Don't worry, हम सारे पाप धुलवा देंगे, बंदर फिट करवा देंगे. कब तक? देखिए, अभी ये फॉर्म हमारे ट्रस्ट के जो चेर्मेने शुकलाजी उनके पास जाएगा, फिर मीटिंग होगी, फिर फैसला होगा, ना? नहीं, पर इसमें प्रब्लम क्या है, देखिए, एक सोने का बंदर ही तो मंदर में फिट करना है, अहां, पर मंदिर में जगा है नहीं, सब देखना पड़ेगा, ना? क्या? मतलब, रोज इतनी लोग चड़ावा-चड़ाने आते हैं, तो बंदर कहां फिट करना है, वो देखना पड़ेगा, ना? तब तक पता करूँ? अगले हफते आजा? जी. तब तक पापा रहेंगे, ना? तो पापा सही पूछना पड़ेगा, ना? मैं गहां जा रहा हूँ? आप इने तो कहा था, कि आपका बुलावा आ गया है? औरे बेवकूफ, मंदर में बंदर बिठाए बेना कही नहीं चाँगा, मैं. तब ठीक है. क्या कहते है, हनुमान मंदर बाले? वो कहते हैं, बाद में बताएंगे के बंदर कहां बिठाना है. क्या? आम मतलब बाद में उनकी मीटिंग होगी, फिर डिसाइड करके बताएंगे के बंदर कहां बिठाना है. डिसाइड या गदन है, बिटा, बंदर तो हनुमान जी के चड़नों में बढ़ेगा उसका एक्ट्रा लगेगा पच्छाजार ये सही है हनुमान, और अगर दरवाजे पे बिठाना हो तो पच्छाजार हम, और लिखो भाट्या लिखो और आंगन में बिठाना हो तो बैफएडान बाहरवाल गेट में बिठाना हो तो पांच हजार जो पाच हजार भी नो दे पाए तो पिठ, आपने गार में बिठाओ अनुमान जी के चड़नों में पचाश हजार रुपे डारिक चर्णों में बिठा रहे हैं ना पचास जार रुपए देखे आप से पहले दस लोग लाइन में खड़े लेकिन आपके पापा की भक्ती ज्यादा अले हैं यहीं है यहां तो कहीं दिखाइन चाइए दिखाक करते इना यहां घुम्राम ने ह्यांको टेल रगाते को पप्पली को पूलों का ठेका राधे शाम का है थैंक यू पांड़ जी सब अनुमान जी की इच्छा है जय हनुमान बहुत दक्षिन पेटी बें 10 जार उपे डाल देना जी वन्हों और भी लोग खड़ें पूल लेकर पैसे पहुंचाने पांड़ जी जय हनुमान जय हनुमान पंड़ जय हनुमान पंड़ जी मेनाम मुसदिलाल तोमर है वही जिसका ब़ाप मर रहा है जे हां बहुत तबियत खराब है बंदर चड़ाना चाहते हो जी हां सोने का जय हां तो चढ़ाओ जी मेरे पापा की बड़ी इच्छा है बेता है कि बंदर जो है वो अनुमान जी के चढ़नों में चढ़ा जाए अब यह तो बंदर की इच्छा है वो जहां बैठेगा वह बिठा देजिए जी, हाँ, भगवान के चरणों में अगर बिठाना है तो पचास हजार, गरवाजे भी बिठाना है पच्चेस हजार, बाहर आगन में बिठाना है दस हजार, और बाहर गेट में बिठाना है तो पांच हजार, और अगर फ्री में बिठाना चाहते हो, तो अपने घर में बिठा स्वर्गी मुसद्दिलाल तुम और सीनियर जी की स्मिट में स्मिट चिन बंदर हर आने जाने वाले विक्ति उसको पड़ेगा तुम्हारा बाप तो अमर हो जाएगा पिटे अभी तो जंदा है लेकिन अगर मुझे 50,000 रुपे देने पड़े तो जीते जी मैं अमर हो जाओंगा अब बात यह ना कि जो कुछ वो मेरे लिए छोड़के जाएंगे उसी में से निकाल के 50,000 रुपे दूगा ना मैं तो देखी ना पांडी जी कोई रास्ता ने का रही है इस मंदिर का काम भी हो जाए और पेता जी की इच्छा भी पूरी हो जाए एक रास्ता है वह मैं बता सकता हूँ आँ बता ही यहाँ सीधे चले जाओ पाई तरफ मोलती तरफ दाहनी तरफ दरवाजा आएगा उसके अंदर गोश जाना वहां कौन मेलेगा कोई नहीं जी मतल खालू थोड़ा पान अब बोले भागवान देखिये मैं आप तो सब जानते है मैं मुसद्दिलाल बंडर वाले जी मतलब बंडर चळाने वाले जी यहां पर ऐसा हो नहीं रहा क्या समझे क्या देखिये मेरे पापाजी की इच्छा है के बंडर भगवान के चर्णों में र पचास जार रुपया मेरी परसनल जेब से जायेगा वो बंडर वाले डोला वो तो पापा जी ने दान करने के लिए रखे ही थे तो उसकी जगा पर बंडर चळवा रहे है अच्छा एक बात ऐसा करते है कि आपका पचास हजार भी ना जाए और उपर से लाख रुपय भी म मन्दर चला रहे हैं बाद में एक लाग तुम रखे grandma एंज रहे रहां और बंडर है और वही जो पापा जी यहां चड़ाना चाहते हैं मंदिर में मैं यह जय हनुमान मंदिर में अरे यह यह अलेडी इतने बंदरे की पब्लीक परसान उपर तुम एक एक्स्रा बंदर ओच्छा रहे हो पर यह उनकी आखरी इच्छा है पहली इक्स्छा पूरी की देखो अंतिम इक्स्छा पूरी नहीं हुआ तो नरक में जाएंगे बंदर चला आपके कहने का मतलब यह है के बंदर चला भी देंगे पापा जी तब भी स्वर्ग में जाएंगे तुम्हरे पिटा जी कहती हा तो बावधाटर सब हम जानते है एक नंबर के पापी है आपके पिटा जी पापी नंबर बन बोलो अब इसके बारे में तो पापा जी से तक मैं बंदर नहीं चड़ा लूँगा प्रांड नहीं चोड़ूँगा पर पापा वो बहुत फरेशान कर रहा हैं मंदर वो कहते हैं चड़नों में बिठाने के पचास अजार रुपे लेंगे क्या हाँ हाँ कैश देते हैं कैश देते हैं कैश थे हम खुदी बनवा अरे वो तुझे उलू बना रहे हैं वो बंदर नहीं बनाएंगे पैसे खा जाएंगे आपको कैसे पता क्यों नहीं दिखने में तो लोग इमानदार लगते हैं अरे तो उनको जाके बोल के कैश नहीं हम तो बंदर ही चड़ाएंगे पर चड़नों में ना इसे ही कहीं और बिठाओ, गेट के बाहरे बिठादो, हमारा क्या नुकसान तो आप ही का है देखिए अब मैं क्या कर सकता हूं इसमें, पिताजी जो है मान नहीं रहे हैं कह रहे हैं, मैं बंदर ही चडाओंगा, कैश नहीं चडाओंगा माराज, बंदर चडाओ, बक्री चडाओ, कुछ भी चडाओ, पंडे चडाओ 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 लेकिन आप एक अप्लिकेशन लिख के देदीजे कैसी अप्लिकेशन? यही कि मंदिर के गेट के बाहर हमें एक बंदर बिठाना चाहते हैं अच्छा, ठीक है, तो कब बिठाएंगे? कल महुरत निकालवा देते हैं महुरत? अरे भाई, किसी भी चीच की अगर स्तापना करनी हो न तो महुरत निकालना पड़ता है ओ हाँ, तो कब आऊँ? कल आईए अच्छा, ठीक है, नमस्ते जयानुमान जयानुमान अच्छा खेला उससे तो क्या करें, करादे स्थापना? करादे स्थापना, जोड़ीन बाद कह देना कि पोड़ी हो गया आइडिया भोडा नहीं है ऐसे जयानुमान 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 यह एप्लिकेशन लेले वो आप ही रखिए और कैश यह हम रखेंगे अप्लिकेशन ले ले ना माटिया जी ले तो ली भाई अच्छा तो रसीद रसीद? घूस की कोई रसीद होती है अरे हाँ वो तो बंदर की स्थापना कब होगी अब वो तो वही बताएगा कौन? बंदर यह मजाग मटकीजा आप बताएगे कभोगी स्थाफणा भो जागा कभोगए पांडेजी बताएंगे पांडेजी तो आह नहीं ना बाई साब हो मेरे बच्चे की जित्षी कहते हैं चोड़ी हो गई हाँ जैसे पिछली बार तुमने गड़ा उड़ा था बाइसाब वो मेरे बच्चा जी जित्थी अच्छा जै हनुमान पांटे जी जै हनुमान काम बोलो जी वो बंदर की सापना करवानी थी जाला ना जलका दिन तो ठीक नहीं है आज का दिन मेरे ल मुठ have जब भाड़ा अगले मंगलवार को और बंदर मणा के लिया और सुनो दोस्त बंदर महीं समनवाना जिस सुनार से हमलोते मंदर के जेवर बर भाडता है अब जहां जहां से बनवाना होंगा आप मध मत भटत आई अच्छ जहां से बनवाना बनवाने ले उसक मीनू मेणु और क्या बंदर कि शेयं शापना के बाद बरहंबलों का भोजोगा नो इसका मीनु है इतना LM जा साल मेणा है तो आके पापा की आत्मा की शानति के लिए कर रहे हैं अबर मेरे पापा तो भी जंदा है अवार्त कभी तो मेरेंगे हैं पहले से आतमा चांथ कर रहे हैं ना यही तो मैंने तो नहीं साड़ी खरी थी कि स्थापना पर पहनूंगी निराश मत हो यह देखिए स्थापना तो अभी भी निष्चित है ना परन्तु पता नहीं ना पिता जी कब उत्रेंगे कब बंदर चड़ा जाएगा कब उड़ा जाएगा अरे कुछ नहीं बस आप कुछ कीजिये क्या करूं में पापा जी से आप कह दू हमर जाओ हां 50 परसंड नेंगी बाय हनुमान 50 परसंड किसको व कुछ नहीं बई आप पिताजी को कन्विंस कीजिये कि वो मर जाएगा नहीं बंदर चड़ा दे बाकी जीना मरना तो लगा रहता है बंदर चड़ाना तो बड़े कुम्ने का काम होता है जीते जी ले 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 वान परसाथी बैट जी अभी बैठी थी अधिया जी पांडे जी शुक्ला जी उशा जी क्या हुआ मेरे पापा जी की तबियत बड़ी खराब है पाट परेको इसमें खुश होने की बात नहीं है ये तो रोने की बात है देखे भाई ये सब तो प्रभू की माया है बस आप ये बता जी जी की बंदर कब दे रहे हैं कल स्थाफना करा दे है कल कर दिन भी अच्छा है ये तो कल बंदर स्थापित हुआ की सीधा स्वर्ग जाएगा कौन बंदर? नहीं नहीं आपके पापा जी हाँ वही मैं चाहता हूँ कि मेरे पापा जी स्वर्ग जाएं कहीं उस बंदर की वज़या से नर्क ना चले जाएं नहीं नहीं आप चिंता मत किजिए आपके पिता जी वह स्वर्ग बचाना हमारा जिमा है ना पहुंचे तो पैसे वापस और वह स्वर्ग पहुंच गाए हैं ये कैसे पता चलेगा? पैसा वापस किया तो नर्क में पैसा वापस नहीं किया तो स्वर्ग में पांच हजार रुपए पांच हजार क्यों अरे बताया था न उसने सापने की फीज थीक है तो फिर मैं कल बंदर बनना के लाता हूं जय हनुमान जय हनुमान ए बगवान इस पापी की एपेंट स्विकार करना और इसके पाप माफ करना लाओ पापा देर हो रही है अरे ठीक से माथा तो टेक रहे ते अरे कहीं ऐसा नहों के माथा टेक तेक ते आप ही टिक जाओ जो मेरे ठिकने से पहले यह ऍाली पिटा इसे माथ neighbourhood सेराख जय हनुमान जय हनुमान huh Budget कितना सुन्दर ebena पांदे जी इसका पूर हां मिलेगा कहते बिना कहते बिना कहते पुन मिलेगा बिना कहते 1000 अ तो बस जल्दी से मेरे पता जी की म्रत्यों से पहले आप इसे स्थाफिक करऴादे एंग यह दिन फिर तो पिता जी नरत कि जाएंगी... यह्इहँ जिन. एक सक्षिר है है हा है वर नशे म्यंप फाइदा नहीं है erfolgा हमें द्फ यूल्डीं और अब सीडि़न एंप लो मेरे एसे किसे कर सकते हो जलधी बिठाना पड़ेगा ? पिता जी को सवर्ग मिलेगा ! कि अगर बंधर बिठाने से सवर्ग मिल जाता में तो सारे Cए बंदर मंदिर के अंदर उते ओटे उपर स्वर्ग में क्यों समझे ना जय हनुमान